नमस्कार, आप सभी दर्शकों के हमारे Naya Look की टीम की तरफ से बकरीद की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। बकरीद एक ऐसा पर्व है जो अपने फ़र्ज़ के लिए हमें कुर्बानी की भावना सिखाता है। तो चलिए आपको बताते हैं बकरीद से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। बकरीद एक ऐसा पर्व है जो अपने फ़र्ज़ के लिए हमें कुर्बानी की भावना सिखाता है। तो चलिए आपको बताते हैं बकरीद से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें। बकरीद यानी कि Eid, इसे Eid उल अजहा भी कहा गया है। ये ऐसा पर्व है जो अपने फ़र्ज़ के लिए कुर्बानी की भावना सिखाता है। हज़रत इब्राहिम को अल्लाह ने आजमाइश का हुक्म दिया। उन्हें हुक्म मिले कि वे अपने सबसे प्यारी चीज़ को कुर्बान कर दें। हज़रत मुश्किल में पड़ गए। वे सोचने लगे कि आखिर उन्हें सबसे प्यारा क्या है जिसे वे कुर्बान करें। तभी उन्हें अपने बेटे हज़रत इस्माइल का ख्याल आया। उन्होंने सोच लिया कि वो बेटे को ही कुर्बान करेंगे क्योंकि वो उससे बहुत प्यार करते थे। वे अपने बेटे को कुर्बान करने निकल पड़े। उन्होंने आंखों पर पट्टी बांधी जिससे कुर्बानी के समय उनके हाथ ना रुक जाएं और कुर्बानी दे दी। पर जब उन्होंने पट्टी उतारी तो देखा कि उनके बेटे सही सलामत थे। रेत पर एक भेड़ कटा पड़ा था। कहते हैं कि अल्लाह ने उनकी कुर्बानी की भावना से खुश होकर बेटे को जीवन दान दिया था। तभी से जानवरों की कुर्बानी को अल्लाह का हुक्म माना गया और बकरीद का पर्व मनाया जाने लगा।